नमस्कार दोस्तों, मैं हूं चांदनी। आज की हेल्थ टिप। फिट रहने के लिए डाइटिंग का फैसला लेना आसान नहीं होता। वजन घटाने के लिए या फिर फिटनेस बरकरार रखने के लिए अपनी बहुत सी पसंदीदा खाने की चीज़ें से दूरी बनानी पड़ती है। हो सकता है कि ये कोशिश आपको कामयाब भी बनाए और आप अच्छा खासा वजन आसानी से घटा ले, लेकिन ये भी संभव है कि बहुत जल्द आप दोबारा उसी जगह पहुंच गए तो आप पहले थे और आपकी सारी की सारी कोशिशें धरी रह गई, क्योंकि बाद में आपकी बॉडी शुगर और फैटी एसिड को फिर से कंपनसेट करने की डिमांड कर सकती है। डाइट में की जा रही कुछ गलतियां देर सवेरे आपकी मेहनत पर पानी फेंक सकती है। सारे फूड ग्रुप्स को दरकिनार करना।
डाइटिंग के चक्कर में आप सिर्फ प्रोटीन पर जोर देते हैं और बाकी फूड ग्रुप से कन्नी काट लेते हैं तो ये गलत है। चावल, अनाज, कार्ब्स और फैट्स भी शरीर के लिए बहुत ज़रूरी है, जिनसे दूर रहने से हो सकता है कि आपके शरीर में कोई ना कोई कमी आ गए।
खाने की कैटेगरी तय करना।
खाने को हर वक्त ऐसे मत जज कीजिए कि क्या खाना अच्छा है और क्या बुरा है। ज़रूरी नहीं कि कभी मैगी या पिज़्ज़ा खाकर आप बैड फूड के कैटेगरी में आ जाए गए और हर बार सलाद खाकर भी खुश नहीं रह जा सकते।
हमेशा लो कैलोरी फूड खाना।
हमेशा लो कैलोरी फूड खाने का शौक या सोच भी भारी पड़ सकती है। शरीर को कितनी एनर्जी की ज़रूरत है, इसकी कितनी कैलोरी से होती है। हर बार लो कैलोरी फूड चुनकर आप शरीर को कम एनर्जी दे रहे हैं।
पसंदीदा खाना बंद करना।
डाइटिंग के चक्कर में आप पसंदीदा खाने से पूरी बना रहे हैं तो ये भी गलत है। अपने कंफर्ट फूड से दूर रहने का नतीजा कभी-कभी ओवर ईटिंग हो सकती है और आपकी मेंटल हेल्थ को भी नुकसान पहुंचा सकता है। अपने पसंदीदा भोजन को अपनी डाइट का हिस्सा बनाए रखें, लेकिन लिमिट में।
नए नए डाइट प्लान्स तैयार करना। बार बार डाइट और डिटॉक्स प्लान्स को बदलते रहना भी शरीर को नुकसान पहुंचाता है। एक बार अपने लिए बेहतर डाइट प्लान चुन ले और फिर उस पर ही टिके रहे, इससे आपको ज़्यादा बेहतर नतीजे मिलेंगे।
बार बार डाइट और डिटॉक्स प्लान्स को बदलते रहना भी शरीर को नुकसान पहुंचाता है। एक बार अपने लिए बेहतर डाइट प्लान चुन ले और फिर उस पर ही टिके रहे, इससे आपको ज़्यादा बेहतर नतीजे मिलेंगे।